नमस्कार दोस्तों हमारा चैनल टुरुफएक टीचिंग में आपका श्वागत है आज कहा हमारा विश्या है होमियोपेथिक मेडसिन नेट्रम क्लोरेटम का सीम्टम नेट्रम क्लोरेटम के सीम्टम नेट्रम क्लोरेटम मौस्दी इस्तियों के गर्भा से संबंजित रोगों में बहुत असकारक सावित होती है इसके अलावा जीगर के रोग कान के रोग सरीर के कम जोर होना जैसे लोगों में भी यह और दी बहुत लावकाड़ी है दिविद लोगों के लक्षन हों का अधारपर नेट्रम क्लोरेटम रोस्तिक उपयो जैसे सीर से समझित लक्षन, सीर में चक्कर आना, माते के आर पर दर्द होना, सीर में कुछ बतावा सा महसुस होना, जैसे सीर के उपर का भार बह जाएगा, नाक के अंदर से ठक्के के साथ खून का बहना, आधी लक्षनों में लोगी को नेक्टम कुलोटर मज़ी देने से काफी इलाब मिलता है, मुँख से समझित लक्षन, गले के अंदर जीव के दोनों तरफ बहुत तेजी से दर्द का होना, जीव का सुच जाना, मुン का स्वात खराब होना, मुँखके अंदर छाले से निकलना, मसूरों से खूनाना, जीव पर मोटी से परत का जमना, जीव को अपर दातों के निशा कि ऐसे लक्षनों में अगर रोगी को यह लापकाड़ी सावीत होता करता है और यहुझे स्व Всемलानी के लेचैनी में रोगी कलें करता है इसे तशलिकर लगता है नेन डीन लगती है इस तरह के लगशनों के आधार अगर लोगी को नेक्टन क्लॉटन मोजी देने से काफी राम मिलता है। मुत्र संबंदित, पेसाब से संबंदित लक्षन, पेसाब का गहड़े रंग काना, पेसाब के साथ अन्यशार और निर्वों काना, गुर्दों में सुजन आने के कारण गुर्दे का फैल जाना, कमर के आरपार के भाग में बहुतेजी से दर्द का होना, आधी लक्षनों में अगर लोगी को नेक्टन क्लॉटन मोजी दी जाए उसके लिए बहुत लाफकारी सीद होता है। इस तरही रोग, इस तरही जब दमीत पर बैटती है, तो उसको इसा महसुस होता है, जैसे को उसका गरभासाय ऊपर की और जा रहा हो। गरभासाय ऐसा लगता है जैसे के कभी खुल रहा तो कभी बंद हो रहा है। बहुत ज्यादा खूनी पुरदर का होना गरवासे के भारी होजाने के कारण निस्क्रियता ज्टा नीचे की और दवा पुरता हूआ महसुस होना इस तरह के लक्षनों में लोगी को डेक्रप्र प्रटबॉर्चिं देने से काफी लाव होता है सरीर के बाड़ी हमों से समधी लक्षन रोजाना सुब उठते ही लोगी को महसूस होता है कि जैसे उसके हाथ सुझ रहे हैं गुर्टनों टक्रों में बहुत ज्यादा कमजोरी आयाती है इस लक्षनों के धार पर रोगी को नेक्टरन कुलोटे बहुत देने से काफी लाम मिलत है हम अपने अगले वीडियो में विश्यमाप्तिपून विश्या पर मतफुल नर्काड़ियों के साथ आपके सारा प्रसूत होंगे धन्यवाद